हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस चैनल All Is Well में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो 5 वेब ब्राउजिंग ट्रिक्स फर्स ट्रिक्स जो है वो है ब्राउजर विंडो एड्जेस्मेंट की अगर आपको जोरुत पड़े कि आप दो वेब पेज में आपको कमपेरिजन देखना हो या आपको दो ब्राउजर खोलने पड़े और उन दोनों में किसी कंटेंट में आपको कमपेरिजन करना हो आप वि ब्राउजर को एडजेस्ट कर सकते हैं। इस विंडख़ू को एडजेस्ट कर सकता हूँ। GPS Guide दूसरी ज़र्ट्रिक है वो है प्राइव이트 ब्राउजिंग। प्राइविट ब्राउजिंग है। आगर आप चाहते हैं। कि आप जो भी वेब पे सर्च करें वो बाद में किसी को पता न चले तो उसके लिए वेब पेज में एक option होता है जिसका shortcut है Ctrl-Shift-P Ctrl-Shift-P दबाके में अगर enter करता हूँ तो एक new वेब पेज खुल जायागा private browsing के नाम से आप इसमें जो भी सर्च करेंगे वो एक private वेब सर्च होगा उसकी history नहीं बनेगी इसको close करने के बाद में किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने क्या सर्च किया है और क्या नहीं तीसी ट्रिक है aid block आपने कई बार देखे होंगे बहुत सारी side पे aid आते रहते हैं तो अगर आप चाहते हैं उन एडों को block करना तो उसके लिए आप ब्राउजर की setting में जाए जैसे मेरे अभी mozilla पर work करता हूँ तो mozilla में एड ओंस पर जाए एड ओंस पर जाने के बाद में extension पर जाए क्लिक करें और यहां search box में search करें एड ब्लोक और search करें यहां पर एड ब्लोक for firefox के नाम से एक option आएगा आप इसे install कर लें मैं install कर लेता हूँ आप देखने downloading हो चल रही है ओके मैंने इसे add कर लिया है जैसे ही यह add हो जाएगा यहां पर right side में एक hand का sign आ जाएगा add block के नाम से अब आप जिस side पर जैसे इस side पर add आ रहे हैं तो यहां पर वो show कर देगा देखिए इसने यहां पर show कर दिया है कि 4 इस पर click करते ही यह बता देगा कि इस page पर चार जो है add चल रहे थे और उसको इसने block कर दिया है इस तरह से block कर सकते हैं किसी भी add को चोति trick है अगर आपने कोई webpage खोला है और अगर वो गलतिय से बंद हो गया हूँ तो उसको reopen करने के लिए control plus shift plus T दबाए वो last वाला page जो है वो वापस आ जाएगा control plus shift plus T तो मैंने यह add ons वाला जो setting का tape खोली थी वापस आ गई है उसके बाद ने पांच भी जो trick है वो है up and down की अगर आप किसी भी web page पे बिना mouse के उपर नीचे उसे करना चाहते हैं आपका mouse काम नहीं कर रहा है तो उसके लिए आप space bar दबाएं जब आप space bar दबाएंगी तो web page आटमेटिकली नीचे होता जाएगा नीचे स्क्रोल होता जाएगा और अगर आपको वापिस उपर जाना है तो आप shift के साथ में space bar को दबाएंगे यह देखिए इस तरह से यह आटमेटिकली उपर चला जाएगा तो यह थी top 5 web browsing tricks अगर आपको यह tricks यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे like करें share करें and subscribe करें Thank you